ॐ गं गणपतये नमः। जय माँ तारा। parashar jyotirvigyan में आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है। आज हम वार्ता करते हैं गुंजा, गुंजा के बीज की माला के विषय में। गुंजा एक औषधीय तत्व है। यह विभिन्न स्थानों पर, भारत के विभिन्न स्थानों पर पाया जाता है। इसे गुंजा, चोटली, चिड़ी, चिड़चिड़ी इन नामों से भी कहा जाता है। इन्हीं नामों से यह प्रचलित भी है। गुंजा के लाल, पूर्ण रूप से काले, सफ़ेद, हरे तथा पीले रंग के बीज पाए जाते हैं। कहीं-कहीं गुंजा के नारंगी रंग के बीज भी पाए जाते हैं। इन बीजों में काले और हरे रंग के बीज दुर्लभ होते हैं। लाल, काले और सफ़ेद बीज अधिकतर प्राप्त हो जाते हैं। गुंजा के विभिन्न, विभिन्न प्रयोग हैं। गुंजा के दाने, गुंजा की माला। यहाँ आज हम विशिष्ट तौर पर गुंजा की माला के विषय में वार्ता करते हैं। गुंजा का बीज भगवती मातंगी को बड़ा ही प्रिय है। आज हम जिस माला के विषय में वार्ता करते हैं उसका प्रदर्शन भी आपके सम्मुख करते हैं। गुंजा की यह माला 108 दानों की माला होती है तथा इसके मध्य में तीन मुखी रुद्राक्ष होता है। यह माला सफ़ेद तथा लाल रंग के बीजों से मिश्रित करके बनाई गई है। इस माला को धारण करने से भगवती मातंगी की कृपा प्राप्त होती है और भगवती मातंगी गृहस्थ जीवन को प्रदर्शित करने में, गृहस्थ जीवन को उत्कृष्ट बनाने में अपने साधकों को वरदान प्रदान करती हैं। इस माला पर भगवती मातंगी के मंत्र का जाप किया गया है। जातक और साधक भी इस माला पर भगवती मातंगी का ध्यान जप कर सकते हैं। इससे भिन्न यदि जप नहीं भी करते हैं अथवा जप की हुई माला नहीं भी प्राप्त होती है तो भी इस माला के अंदर भगवती मातंगी का कृपा प्रसाद इस बीज के जन्म सिद्ध है, अर्थात इस बीज के उत्पन्न होते ही प्रारंभ हो जाता है। गुंजा की माला, काले रंग की माला धारण करने से किसी भी प्रकार की nakaratmak urjaa खत्म होती है। गुंजा की माला आकर्षण शक्ति को प्रदर्शित करती है, आकर्षण शक्ति को उत्कृष्ट करती है। किन्हीं व्यक्ति जो इंटरव्यू आदि को देना चाहते हैं तथा उनके अंदर व्यक्तिगत स्थितियां, व्यक्तित्व की स्थितियां निम्न प्रभाव में रहती हैं, उन व्यक्तियों को गुंजा की माला धारण करनी चाहिए, जिससे उनके आकर्षण शक्ति बढ़ती है, व्यक्तित्व का विकास होता है। यह माला आप हमारे प्रतिष्ठान parashar jyotirvigyan से भी प्राप्त कर सकते हैं तथा अमेजोन पर हमारे पोर्टल parashar jyotirvigyan से भी प्राप्त कर सकते हैं।
इस माला को धारण करने से व्यक्तित्व के विकास की स्थितियां उत्कृष्ट होती हैं। शुभम भवतु। माँ तारा तथा भगवान गणेश आपका कल्याण करें।